मुश्कार केत खजाना में आपका स्वागत है आज जुलाई महीने की नो तारीख है और दिन है मंगलवार आज या कल से आप कह सकते हैं सुमवार से सरसो में गिरावट का सिलसिला जारी है पचास पचास रुपे रोज बाजार गिर रहा है और आज जो स्तिती है वो सतावन सो रुपे भरतपुर मंटी का भाव रह गया है जो पिछले तीन चार दिन यानि पिछले सब्ता के अंदर अगरम बात करें तो सतावन सो ऐसी सतावन सो नब्बे सतावन सो पिचानमे के आसपास भूंता रहा और कभी भी खुलने का जो कारोबार है वो अठावन सो रुपे त तक की ग्रावट सलोनी प्लांट में है अन्य प्लांटों में 100 रुपे तक की ही ग्रावट है और अगर यहीं सितियां बने रही विदेशी तेलों की विदेशी तेलों का जो दबाव है उसके कारण आज KLC काफी कमजोर रहा और 100 रिंगिट तक तक जो सितंबर अनुबंध ह है वो सो रिंगित से नीचे चला गया सो रिंगित से ज़्यादा तूट गया कमजूर हो गया और इसका असर सिधा सिधा जो हमारे भरती एक खाद्य तेल बाजार है उस पर देखने को मिला तो तेलों की जो स्थिती थी उसमें नाज़ब हालात बने रहने से सरसों का बाजार भी कमजोर होता चला गया अब क्या है कि आज एक रिपोर्ट ये आई है कि मलेशिया पामायल बोर्ड की तो रिपोर्ट कल आएगी दस जुलाई को वो जून महीने की रिपोर्ट होगी कि जून महीने में मलेशिया में पाम का उत्पादन कैसा रहा पाम का एंड और नेर्याद कैसा रहा? इस पर अधारित होगी कल से के ल्टी की चाल, दिशा कैसे बनेगी? लेकिन आज एक रिपोर्ट में ये कहा गया है, सपोमा की एक रिपोर्ट आई है, उसमें ये कहा गया है कि एक जुलाई से लेकर, पांस जुलाई के बीच में यह जुलाई महीने क पहले पांच दिन में जो मिलेशिया पामाइल का जो उत्पादन है वो 58 प्रतिशत से अधिक बढ़ा है ये खतरनाक स्थिती है जो के लसी को और कमजोर कर सकती है हालां कि थोड़ा सा शामकों का के लसी में रिकवरी सी दिखाई दी है हलकी जी बहुत ज़्यादा नहीं है ले सी को सहारा मिल सकता है और रिकवरी देखने को मिल सकती है जिससे बाजार थोड़ा सा रिकवर हो सकता है सरसों का बाजार भी बहुत ज़्यादा तेजी की उमीद नहीं है मैं तीन चार दिन से लगाता राप्चे निवेदन करना हूं सरसों में इस समय बड़ी तेजी की समभावना नहीं है और ज्यादा गिरावट की समभावना नहीं है ज्यादा से ज्यादा घर बजार कल तूटता है तो पत्ची सुरुपय पचास लुपय और तूट सकता है फिर बजार ठैरेगा और वहां से रिकवरी होनी शुरू हो जाएगी दिन इसमें पांस दिन साथ दो दिन चार दिन कुछ भी लग सकता है लेकिन recovery अवश्य आने की संभावना बन रही है दूसरा कारण इसका सबसे बड़ा है recovery आने का इस जो 37 लाक बोरी की जो आवक बनी हुई है वो तूट नहीं रही है ना कम हो रही है ना जादा हो रही है एक बार 25 चली गई थी आपको जाद होगा पिछले सब्ता के अंदर लेकिन उसके बाद फिर तीन सबा तीन साड़े तीन के आसवास घूम रही है इसमें को बहुत जादा आवक बढ़ने की संभावना नहीं है और आवक नहीं होगी तो बाजार को बढ़ना ही पड़ेगा और आईए देखते हैं कुछ मं चिस रुपे तक था अलवर और कोटा का भाव इसमें 6400 रुपे है जो 6600 रुपे तक पहुंचता हुआ दिखाई दिया था बरतपूर का भाव में बता चुका हूँ 5700 रुपे है इस टाइम भी भाव 5700 रुपे ही है इससे कमजोर नहीं हुआ है नडवई 5700 रुपे जैप चैथल मंडी 5750 से 5725 अलवर 5800 से 525 गंगापूर सिटी 5760 से 5770 टौंक मंडी 5655 निवई मंडी 5625 आदंपूर 501 सिर्शा 521 कोटा 515 पिकानिर पच्पंसो और सुमेरपूर मंडी 5711 आज इतना ही कल आप से फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नवस्कार